दोस्तों, आज हम बनाने वाले हैं bhindi की एकदम चटपटी सब्जी। भिंडी की तो आपने अलग अलग तरीके की सब्जी खाई होगी, लेकिन इस तरीके से एक बार bhindi ki sabji बना के देखिए, बहुत ही टेस्टी लगता है। तो इसे बनाने के लिए मैंने लिया है 200 ग्राम भिंडी, सबको धो के सूखे कपड़े में पोंछ के रख लिया था। फिर अभी इसे इस तरह से काट लेंगे। देखिए इस तरह से लंबे लंबे टुकड़ों में काटना है। ज़्यादा मोटा है तो इसे चार टुकड़ा करिए, अगर ज़्यादा मोटा नहीं है, छोटा वाला भिंडी है तो उसे दो टुकड़ों में काट कर लीजिए। इस तरह से मैंने सारे भिंडियों को कट कर लिया है। अब इसमें डाल देंगे स्वाद के हिसाब से नमक, हल्दी पाउडर आधा छोटी चम्मच, एक छोटी चम्मच मैंने इसमें जीरा पाउडर डाला है और एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर, आधा छोटी चम्मच मैंने ये तीखा वाला लाल मिर्च पाउडर लिया है और दो चम्मच हम इसमें डालेंगे बेसन। बेसन डालने पर भिंडी बहुत ही कुरकुरी बनती है और बहुत ही टेस्टी लगता है। इन सबको सूखा सूखा मिक्स करेंगे, इसमें कोई पानी डालने की ज़रूरत नहीं है। इसे पाँच से दस मिनट के लिए साइड में रख देंगे तो ये इसमें से थोड़ा सा मॉइस्चर निकलने लगेगा। अभी कढ़ाई में मैंने तेल लिया है, सरसों का तेल लिया है मैंने। फिर इसमें जीरा डाल दिया था, ऐड कर दिया है मैंने इसमें लहसुन। लहसुन को मैंने दरदरा सा कूट लिया है। हल्का सा एक सेकंड के लिए भूनेंगे, फिर इसमें प्याज डाल देंगे। प्याज को इस तरह से लंबे लंबे टुकड़ों में काट के लें, बहुत ही अच्छा लगता है। भिंडी में प्याज का स्वाद तो बहुत ही टेस्टी लगता है, इसलिए बहुत सारा प्याज इसमें मैंने ऐड किया है। इसे तीन से चार मिनट तक भून लेंगे, जिसे थोड़ा सा श्रिंक हो जाए। फिर इसमें ऐड कर देंगे भिंडी। देखिए भिंडी हल्का सा गीला गीला हो गया है ना, इसमें से जो नमी बन गई है वो नमक डालने से बनी है। अभी हम इसे क्या करेंगे, इस तरह से ही फ्राई करते रहेंगे। इसे ढक के पकाना नहीं है। भिंडी थोड़ा सा कुरकुरा सा रहेगा तो बहुत ही टेस्टी लगेगा। इसे ऐसे ही चलाते हुए हम पकाएंगे मीडियम फ्लेम पर। अभी इसमें थोड़ा सा मैं आमचूर पाउडर डाल रही हूँ, चटपटा सा स्वाद देने के लिए। इसे अच्छे से भून लेंगे। दोस्तों इस तरह से भिंडी आप बना के देखिए, बहुत ही टेस्टी लगेगा। रोटी पराठा के साथ तो अच्छा लगेगा ही, चावल के साथ में भी खाने में बहुत ही अच्छा लगेगा। तो एक बार इस तरह से ज़रूर बना के देखिए। और आपको रेसिपी पसंद आए है तो इसे लाइक और शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। अगर फेसबुक पे देख रहे हैं तो इसे फॉलो ज़रूर करिए। Bye bye.